नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। allahabad University के एडमिशन के लिए बहुत बच्चे परेशान हैं कि उनका एडमिशन होगा इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कि नहीं होगा। इसी जद्दोजहद में एक वीडियो आपके लिए लाना बहुत जरूरी था, क्योंकि PGAT के बच्चे समझदार तो होते ही हैं, लेकिन कुछ कुछ बच्चे जो आ, नहीं समझ पाते हैं कि CUTOFF कितनी जाएगी, किससे क्या स्थिति रहने वाली है, क्योंकि सबको डर लगता है अपने एडमिशन को लेकर के। तो इस वजह से एक वीडियो के माध्यम से हम expected cut off, safe score PGAT का हम निकाल रहे हैं। इसमें कुछ कोर्सेज का हम डिस्कशन कर रहे हैं, बाकी कुछ कोर्सेज का हम डिस्कशन बाद में करेंगे। और बाकी देखिए, ये सेफ स्कोर है। सेफ स्कोर का मतलब ये होता है कि इसके ऊपर अपने आप को दिलासा देना कि आपका एडमिशन हो जाएगा। और ये सेफ स्कोर सिर्फ मेन कैंपस का मैं बता रहा हूं कि मेन कैंपस की क्या स्थिति रहने वाली है। आप इस वीडियो को अच्छे से अंत तक देखिएगा, बहुत लंबा लेंदी नहीं करूंगा, क्योंकि देखिए मैं सारे चीजों को एकदम डाटा वे में लिखा हूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, लेकिन एनालिसिस को समझना आपके लिए बहुत जरूरी है। आप एनालिसिस भी समझिए और स्थिति समझिए कि इसमें हम क्या बताने वाले हैं। साथ ही साथ आप हमारे Telegram channel allahabad University express, जो कि हमारा टेलीग्राम का चैनल है, Allahabad H B A D allahabad University express को आप फॉलो कर लीजिए। इसके साथ साथ इंस्टाग्राम का भी यही प्लेटफॉर्म हमारा है और उसके नीचे कमेंट बॉक्स में मेरी खुद इंस्टाग्राम की आईडी दी गई, आप उसको फॉलो करिए और अपने सवालों को पीछे बिना फॉलो किए सवाल मत करिएगा, क्योंकि वहां पे मैसेज रिक्वेस्ट में सारी चीजें आपकी चली जाती हैं। तो फॉलो कर लीजिएगा, फॉलो करने में कोई खुदा नहीं है हमको, समझ रहे हैं ना। तो आज हम डिस, डिस्कस करेंगे सेफ स्कोर का। यहाँ पे देखिए सारे कोर्सेज का मैंने ancient history, economics, education, English, Hindi, philosophy, political science, Sanskrit, sociology और ये सारी चीजें हैं, और उर्दू नीचे है तो उर्दू अभी आपको दिख जाएगा। ये सेफ स्कोर मेन कैंपस के लिए है allahabad University, इसमें लगता है दूसरा कलर चलेगा। allahabad University के मेन कैंपस के लिए सेफ स्कोर है, नॉट फॉर कॉलेज। ओके, एक बात और ध्यान देना है, PGAT के कोर्स में इस बार कॉलेज में भी बहुत सारी सीटें कम हुई हैं। ये टोटल सीट्स है कि कितनी सीटें यहाँ पर आपको दी जाएंगी, कितनी सीटें यहाँ पर आपके पास हैं, ये टोटल सीट्स है। ये यूआर यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी का CUTOFF है, ये ओबीसी का है, ये एससी का है, ये एससी का है, ये एसटी का है, ईडब्ल्यूएस का है। तो धीरे धीरे बात करते हैं, इस बार के टॉपर्स का कितना नंबर आया है उस बेस पर, सीटें कम हुई हैं उस बेस पर, ये सारी चीजों का एनालिसिस हम कर रहे हैं। मैक्सिमम तरीके से मैं बता रहा हूं, मिनिमम इससे जाएगा, इससे मैक्सिमम नहीं जाएगा, इससे मिनिमम ही जाएगा, इससे कम ही CUTOFF जाएगी। और सबसे शानदार कवरेज आपको allahabad University की हमारे ही चैनल पे मिलने वाली है, क्योंकि आप लोग अब जल्दी से इसको एक लाख का परिवार करने वाले हैं। चलिए बात करते हैं एंशिएंट हिस्ट्री की। 465 सीट्स यहाँ पर है।
150 प्लस यूआर की जा सकती है कट ऑफ मेन कैंपस की। अगर आपका इसके नंबर से इतने नंबर से ऊपर है तब आप मेन कैंपस के लिए सेफ हैं, मेन कैंपस के लिए आप सेफ हैं, मेन कैंपस के लिए आप सेफ हैं। अगर आपका इतने नंबर के ऊपर है तब आप मेन कैंपस के लिए सेफ चल रहे हैं कि आपका admission main campus of allahabad university में हो सकता है। एंशिएंट हिस्ट्री की बात करें तो 465 सीटें हैं, मेन कैंपस में सीटें हैं, साथ ही साथ अफिलिएटेड कॉलेज भी। सीट का स्ट्रक्चर आप देख लीजिएगा। 150 नंबर यूआर कैटेगरी के ऊपर अगर आपका है तो आपका एडमिशन सेफ है मेन कैंपस में। ए 130 marks for OBC category, 135 for EWS category and 120 for SC category and ST category all. तो ये आपका मेन कैंपस का सेफ स्कोर है, किसका? एंशिएंट हिस्ट्री के सब्जेक्ट का। इतना नंबर अगर आपका है तब आप सेफ यहाँ पे माने जा सकते हैं। इकोनॉमिक्स की बात करें तो 389 इकोनॉमिक्स में सीटें हैं, 176 इस बार हाईएस्ट नंबर गया है इकोनॉमिक्स कोर्स में। तो कुल मिलाकर के अगर आपका 115 120 के ऊपर यूआर कैटेगरी से है तब आप सेफ है मेन कैंपस के लिए। OBC category 100 marks, EWS category 105 marks, SC category 80 marks और एसटी कैटेगरी ऑल। देखिए एससी और एसटी का मामला बहुत आसान है क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे रहते नहीं हैं, लेकिन इस बार आपको ये जानना है कि सीट भी बहुत कम हुई है कॉलेजेस में। एजुकेशन की बात करें तो 166 सीट यहाँ पे आपको टोटल ओवरऑल कैंपस कॉलेज को मिला करके है। 120 नंबर अगर आप पाए हुए हैं इसके ऊपर UR category, 100 for OBC category, 90 for EWS, 70 for SC and ST category all. इसके बाद बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश में कुल मिलाकर के 615 सीटें हैं, यानी 615 सीट्स हैं। 120, 120 marks for UR category, 115 for OBC category, 110 for SC category and ST category का हमारा मामला है इतना ऑल और 70 एससी कैटेगरी। ये इंग्लिश में बहुत सीटें हैं, इंग्लिश में सबका एडमिशन हो जाएगा। इसके ऊपर अगर आप हैं तो आप मेन कैंपस के लिए बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा, मेन कैंपस का सेफ स्कोर है ये, और कहीं का नहीं बता रहा हूं मैं। कॉलेज में आप देखिएगा, कॉलेज का समीकरण बहुत समय लगेगा उसको निकालने में, और इसके बीच में आपकी कट ऑफ आ जाएगी। ये आपका मामला है किसका, इंग्लिश का। हिंदी में इस बार 589 सीट्स है, कुछ सीटें कैंपस में कम की गई हैं, बहुत सारी सीटें कम की गई हैं, बहुत सारी कॉलेज से भी सीटें निकाल दी गई, लेकिन कॉलेज में सीटें नहीं बढ़ती थी तो बहुत समीकरण लगाने की जरूरत नहीं है। बार हाईएस्ट 158 गया है, टॉपर से भी मैं मिला था बच्चों से।
158 गया है। तो 100 नंबर तो मैं ये बता रहा हूँ, लेकिन ये कट ऑफ कितने जा सकती है? ये कट ऑफ 80 और 90 तक भी यूआर की जा सकती है। जिनका 80 और 90 के आसपास है वो हिंदी में एडमिशन के लिए एलिजिबल रहेंगे मेन कैंपस में। 80 marks for OBC, 90 marks for EWS, 50 marks for SC and ST all. ये हिंदी की कट ऑफ है। फिलोसफी की बात करें तो फिलोसफी कोर्स में मेन कैंपस में 150 सीटें हैं और एसएस खन्ना डिग्री कॉलेज में 63 सीट्स है और सारी कॉलेज से सीटें खत्म हैं। फिलोसफी में अगर आपका 60 नंबर यूआर कैटेगरी से है तब आप सेफ है, 40 नंबर आपका ओबीसी से है, 30 नंबर आपका ईडब्ल्यूएस से है और एससी और एसटी ऑल कैटेगरी से है। ये आपका सेफ स्कोर है फिलोसफी का। देखिए जो बता रहा हूँ वो होना ही होना है, बहुत रेयर ऑफ रेयरेस्ट केस में ये चीज़ें नहीं हो पाती, बाकी जो मैं बताता हूँ वो होता ही होता है। ये मेरा अनुभव रहा है और पिछले 3 सालों की काउंसलिंग में मैं बहुत एक्टिव रहा हूँ। सारे बच्चे यहीं से सूचना पाते हैं, सारे लोगों का कल्याण, बंटाधार, उद्धार यहीं से होता है। इसी वजह से आप लोग यहाँ से जुड़े रहेंगे तो आपको एक ट्रस्ट मेंटेन रहेगा। पॉलिटिकल साइंस की बात करें तो पॉलिटिकल साइंस में 465 सीटें हैं। हाई कट ऑफ, देखिए यहाँ मैंने हाई लिख दिया है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहने वाला है पॉलिटिकल साइंस में, हाईएस्ट नंबर भी बहुत ज़्यादा गया है, लेकिन अगर आपका 175 नंबर के ऊपर है तो आप मेन कैंपस के लिए सेफ रहेंगे पॉलिटिकल साइंस में। इसके बाद अगर आपका बात करें कि हम 165 नंबर अगर हम बात करें 165 marks for OBC category, 170 for EWS, 140 for SC and 100 for ST category. ये यहाँ का मामला है, मेन कैंपस का हम आपको बता रहे हैं। इतना रहेगा तो मेन कैंपस में आपका सेफ एडमिशन हो जाएगा पॉलिटिकल साइंस में। ये कट ऑफ 170 के पास जा सकती है, ये कट ऑफ 180 तक भी जा सकती है। प्लस माइनस फाइव का आप आंकड़ा रखिएगा, प्लस माइनस फाइव के आसपास आप आंकड़ा रखिएगा। पेन थोड़ा सा हम कोई दूसरे कलर का लेते हैं, प्लस माइनस फाइव तक अगर आप आंकड़ा रखेंगे तब आपका काम हो जाएगा। ये पॉलिटिकल है। संस्कृत में 523 सीटें यानी 523 सीट्स ओवरऑल है, कैंपस की सीट नहीं बता रहा हूँ, ओवरऑल सीटें बता रहा हूँ। 160 for general, 120 for OBC, 110 for EWS, 80 for SC and all category ST candidate. ये संस्कृत का सेफ स्कोर है। तो ये 140 भी जाएगा, 150 भी जा सकता है। बस मैं बता रहा हूँ इतने ऊपर वाले तो सेफ ही है, यानी एडमिशन उनका होना ही होना है। सोशियोलॉजी की बात करें तो 297 सीट सोशियोलॉजी में है और 170 मार्क्स अगर आप यूआर कैटेगरी से पाए हैं सोशियोलॉजी सब्जेक्ट में तब आप मेन कैंपस के लिए सेफ है। 150 for OBC category, 155 for EWS, 100 for SC and ST category all. और उर्दू कोर्स अब सिर्फ मेन कैंपस में है तो उर्दू कोर्स में सभी का एडमिशन होगा, ये आप एकदम से तय मान लीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं।
दूसरे सब्जेक्ट के सेफ स्कोर की। सब्जेक्ट के सेफ स्कोर की बात करते हैं। ये सब्जेक्ट आपका अब अगला आ गया है, इसमें पेंटिंग का आ गया है, उसके बाद फिर आ रहे हैं आप आ जाए पेन ऊपर कर दें। पेंटिंग का है, मिडिवल मॉडर्न हिस्ट्री है, साइकोलॉजी है, जियोग्राफी है, मैथमेटिक्स है, एंथ्रोपोलॉजी, डिफेंस एंड स्टैट्स है। बाकी और भी जो सब्जेक्ट्स है उसका मैं आपको डिस्कस कर लूंगा। पेंटिंग में देखिए, अगर आपका सीट 39 टोटल ओवरऑल मेन कैंपस में ही पेंटिंग है, 150 नंबर यूआर कैटेगरी, 124 OBC, EWS 130, SC 100 and ST all. ये सेफ स्कोर है किसका, या मेन पेंटिंग का। मिडिवल एंड मॉडर्न हिस्ट्री में कुल मिलाकर के 309 सीट्स है। 150 नंबर से अगर आप ऊपर हैं तब आप सेफ है मेन कैंपस के लिए। ओबीसी में 130, 135 for EWS, 100 for SC and ST category all. Psychology की बात करें तो 55 सीटें सिर्फ मेन कैंपस में है। एक हार्ड कंपटीशन रहने वाला है एमए साइकोलॉजी से। इसके बाद फिर 160 नंबर से अगर आपका ऊपर है साइकोलॉजी में तब आप सेफ है मेन कैंपस के लिए। 150 नंबर के ऊपर अगर आपका है तब आप ओबीसी कैटेगरी से हैं। 155 का ईडब्ल्यूएस, 100 का SC and ST category all. Geography की बात करें, इस बार कंपटीशन हाई है, 165 ही नंबर हाईएस्ट गया है, 313 सीटें हैं। 140 नंबर के ऊपर अगर आप जियोग्राफी से पाए हैं मेन कैंपस के लिए एलिजिबल है। 120 नंबर ओबीसी, 125 CWS, 100 SC and ST all. Mathematics की बात करें तो 300 सीटें कुल मिलाकर के मैथ में है। 140 नंबर यूआर कैटेगरी, 124 OBC, 110, 90 and all. Anthropology की बात करें 30 सीटें कुल मिलाकर के मेन ही कैंपस में है, 120, 110, 100 और 80। डिफेंस में 31 सीटें हैं, एक सौ पचासी नंबर डिफेंस की कट ऑफ जाएगी, 160, एक सौ पैंसठ, 140 ऑल। स्टैट्स की बात करें 145, 130, 135 एंड 180। ये आपका है सेफ स्कोर मेन कैंपस के लिए। सारे कोर्स का जितना मैंने आपको डिस्कस किया है ये इतने ही कोर्स है, बाकी और भी बहुत सारे छोटे-छोटे कोर्सेज हैं, उनका भी हम धीरे-धीरे सेफ स्कोर डिस्कस करेंगे। लेकिन आपको यार परेशान नहीं होना है, आपको अपना दिल छोटा नहीं करना है, आपको धैर्य बना के रखना है, पेशेंस बना के रखना है। कट ऑफ ये सिर्फ मेन कैंपस के मैं बता रहा हूँ। सीटों का स्ट्रक्चर देखिए, सीटों के एनालिसिस देखिए। अभी एक आध हफ्ते के अंदर कट ऑफ जारी होना स्टार्ट हो जाएगी। 4 5 6 7 8 राउंड में आपकी कट ऑफ आती है, तो इतना कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता कि आपका एडमिशन होना ही होना है। लेकिन इतने नंबर के ऊपर अगर आप हैं तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। बाकी कैसा लगा वीडियो ये जरूर कमेंट बॉक्स में करिएगा, अपने सवालों को भी आप पूछिएगा। बाकी हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और हमारे को भी फॉलो करिएगा, जिससे कि हमारा भी मनोबल आपके साथ से बढ़ता रहे और आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।